जय श्री राम साथियों, स्वागत है आपका हमारे Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel में। आज की वीडियो में हम जानेंगे 29 दिसंबर 2020 मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों के आज के राशिफल में क्या कहते हैं किस्मत के सितारे, क्या किस तरीके से भाग्य आपका उदय होगा, क्या सफलताएं क्या असफलताएं मिलेगी, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। क्या कहते हैं आपकी किस्मत के सितारे। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के जातकों के लिए 29 दिसंबर का दिन कैसा रहने वाला है। सितारों की चाल बता रही है कि आज चंद्रमा अपनी उच्च राशि वृषभ राशि में दिन रात संचार करेंगे। आप धार्मिक एवं सामाजिक कार्यों में सहयोग करेंगे। रोजगार के क्षेत्र में क्षमताओं में सुधार आएगा और नए अवसर की प्राप्ति होगी। ससुराल से संबंधों में सुधार आएगा और उनके सहयोग से जमीन जायदाद की समस्याएं खत्म होगी। व्यापार में सकारात्मक परिवर्तन आगे चलकर आपको लाभ देंगे। घर के रख रखाव पर कुछ धन खर्च हो सकता है। छात्रों को शिक्षा के क्षेत्र में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आर्थिक स्थितियां कुछ तनावप्रद रहेंगी और शाम के समय अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। भाग्य आपका 85% तक साथ दे रहा है। बात करें वृषभ राशि के जातकों की, तो सप्ताह के पहले आपके द्वारा शुरू किए गए कार्यों में सफलता जरूर मिलेगी, लेकिन संसारिक सुख भोग और नौकर चाकरों से असहयोग से परेशानी होगी। कार्य क्षेत्र में सफलता पूर्वक कार्य करने से अधिकारी वर्ग से प्रशंसा मिलेगी। लव लाइफ में आनंदमय समय व्यतीत होगा और परिवार में किसी सदस्य से शुभ समाचार सुनने को मिल सकते हैं। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें और स्वास्थ्य नियमों का पालन करें। शाम के समय स्थितियों में सुधार आएगा और पड़ोसी भी आपकी मदद के लिए आगे बढ़ेंगे। बात करें मिथुन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 29 दिसंबर का दिन, तो आज कार्य के प्रति लग्न रहेगी और रुके हुए कार्य भी पूर्ण होते दिखाई देंगे। आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होगी और विदेश संबंधी कार्यों में सफलता मिलेगी। परिवार में मनमुटाव की स्थिति मानसिक तनाव पैदा करेगी। कार्य क्षेत्र धैर्य से काम लें, क्योंकि जल्दबाजी में किया गया कार्य से खराब हो सकता है। जीवन साथी से संबंधों में मधुरता रहेगी और उनके सहयोग से बचत भी हो पाएगी। शाम के समय वाहन खराब होने से अचानक खर्चे बढ़ सकते हैं। साथ ही परिवार में छोटे बच्चे के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। बात करें कर्क राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो छात्रों को उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए कुछ अधिक मेहनत की आवश्यकता पड़ेगी। भाई तथा मित्रों के सहयोग से नए अवसरों की प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में जीवन साथी की सलाह से लाभ होगा, जिससे दोनों के बीच रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। आपकी बुद्धि विवेक आज नए नए कार्यों की खोज करने में लगेंगे। पारिवारिक संपत्ति संबंधित विवाद किसी बड़े अधिकारी की मध्यस्थता से सुलझ जाएंगे। शाम के समय दान पुण्य के कार्य में व्यतीत होगा और किसी शुभ समाचार के आने से भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। बात करें सिंह राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो आज का दिन मिश्रित फल कारक है। रोजगार के क्षेत्र में अस्थिरता के कारण कुछ परेशानी होगी, जिससे मन परेशान होगा। कार्य क्षेत्र में वाद विवाद से बचें, अन्यथा मामला कानूनी हो जाएगा। छात्रों को सफलता प्राप्ति के लिए अधिक एकाग्रता से कार्य करने की जरूरत है। घर परिवार की समस्याओं को धैर्य के साथ सुलझाएंगे और बड़े लोगों की मदद से अटके हुए सरकारी कार्य पूरे हो जाएंगे। व्यापारियों को नगद धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। शाम के समय धर्म अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी और अपनी शान और शौकत के लिए धन का व्यय करेंगे। बात करें कन्या राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो पारिवारिक वातावरण खुशमय रहेगा और कार्य क्षेत्र में आपके प्रभाव में प्रस्ताव में वृद्धि होगी। कुछ अनावश्यक खर्चे भी आएंगे जो मजबूरी में करने पड़ेंगे। लव लाइफ में नई ऊर्जा का संचार होगा और पिता पक्ष के पूर्ण सहयोग मिलेंगे। रोजगार के क्षेत्र में अड़चनों से मुक्ति मिलेगी, लेकिन किसी भी तरह की जोखिम कार्य से दूर रहें। छात्रों को शिक्षा प्राप्त करने के लिए आर्थिक समस्याएं खत्म होंगी। आपकी कार्यशैली से लोग प्रभावित होंगे और आपका सम्मान करेंगे। आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए कुछ नए प्रयोग करेंगे तो आपको फायदा अवश्य पहुंचेगा। बात करें तुला राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो कार्य क्षेत्र में नए प्रोजेक्ट प्राप्त करने के लिए अधिकारी वर्ग से आपका पूरा सहयोग मिलेगा। दैनिक व्यवसायियों के लिए आय के नए स्रोत बनेंगे। परिवार की तरफ से भी शुभ समाचार मिलने के संकेत हैं। अगर आप नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारियों से वृद्धि होगी, उत्तरदायित्व बढ़ेगा। सामाजिक कार्य करने से समाज की ओर से वंचित सहयोग मिलेगा और सब लोग आपके साहस और पराक्रम की प्रशंसा करेंगे। व्यापार में अधिक मेहनत करने के कारण आपका स्वास्थ्य कुछ नरम हो सकता है। लव लाइफ में आपका सम्मान बढ़ेगा। बात करें वृश्चिक राशि के जातकों की, तो पिता का सहयोग पारिवारिक बिजनेस में विषम परिस्थितियों में सहायक होगा। संतान के नौकरी से संबंधित शुभ समाचार मिलेंगे। व्यस्तता के बीच लव लाइफ के लिए समय निकाल पाएंगे। नए व्यापार की शुरुआत के लिए भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन अनावश्यक खर्चे सामने आएंगे। आर्थिक लाभ की स्थिति उत्तम बनी हुई है और छात्रों को गुरुजनों का सहयोग मिलेगा, जिससे वह प्रतियोगी परीक्षा में सफल होंगे। शाम के समय कोई खुशखबरी मिलने से आपका उत्साह बढ़ेगा। किसी मांगलिक समारोह में सम्मिलित होने का अवसर प्राप्त होगा। बात करें धनु राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो सप्ताह के पहले दिन का मध्यम फलदायी होगा। दिन का कुछ समय सामाजिक क्रियाकलापों में लगेगा। परिवार में किसी चर्चा को लेकर मतभेद हो सकते हैं। क्रोध पर नियंत्रण रखें, अन्यथा रिश्तों में दरार आ जाएगी। छात्रों को सफलता प्राप्ति के लिए अधिक मेहनत की आवश्यकता है। खान पान में विशेष नियंत्रण करके स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। आपके भौतिक सुख सुविधाओं में कुछ कमी आ सकती है। यदि आप अपने मन की बात को शीघ्र दूसरों से उजागर ना करें तो रोके हुए धन की प्राप्ति हो सकती है।
शाम के समय धर्म अध्यात्म में व्यतीत होगा। बात करें मकर राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो राजनीतिक लोगों को जन समर्थन प्राप्त होगा और वाक कौशल से स्थितियों को नियंत्रण रखने में सफल होंगे। व्यापार में निर्णय लेने की क्षमता से आपको लाभ होगा। अगर कोई विवाद से संबंधित मामला लंबित है तो पूर्ण लाभ मिलने की संभावना रहेगी। छात्रों को प्रतियोगी परीक्षा में कुछ समस्याएं सामने आएंगी। जीवन साथी की कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी और आय में भी वृद्धि होगी। लव लाइफ को रिश्तों में बदलने को प्रयास सफल होंगे। शाम का समय ईश्वर भक्ति, तप, यज्ञ, पुण्य कार्यों में लगेगा तो आपको लाभ अवश्य होगा। बात करें कुंभ राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो व्यापारियों के लिए सप्ताह का पहला दिन भविष्य की नवीन संभावनाओं को लेकर आ रहा है। व्यापार में विस्तार होगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। बहुत दिनों से चली आ रही परिवार की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी और उलझनों से मुक्ति के लिए नया मार्ग ढूंढेंगे। पिता से संबंधों में सुधार आएगा और उनके विचारों को प्राथमिकता देंगे। सामाजिक क्षेत्र में आपकी ख्याति बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में सभी शत्रुओं को अपने कार्य के दम पर परास्त करेंगे और शाम का समय गाने बजाने और संगीत और सपोर्ट में बीतेगा। बात करें मीन राशि के जातकों के आज के राशिफल की, तो आपके समाचार पत्र में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा। संतान व पत्नी के प्रति प्रेम भावना बढ़ेगी। अच्छे कर्मों के आपके खान पान का बड़ा नाम ऊंचा होगा। बुजुर्गों के आशीर्वाद से कार्य में सफलता मिलेगी। व्यापारियों को धन लाभ के योग बने हुए हैं और व्यापारिक यात्राएं भी सफल रहेंगी। विवाह संबंधित समस्याएं भी खत्म होंगी। माता पिता की सेवा का अवसर मिलेगा। कर्ज की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी, लेकिन किसी से भी धन का लेन देन ना करें। शाम के समय अतिथियों का आगमन होगा, जिससे मन प्रसन्न होगा और असुविधा भी होगी। तो साथियों, ये थी हमारे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों की 29 दिसंबर 2020 के आज के राशिफल की जानकारी। उम्मीद है कि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आप किस तरह की जानकारी हमसे लेना चाहते हैं कृपया हमें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel को और प्रेस करें बेल आइकन नोटिफिकेशन को। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।